दोस्तों, रंग रंगिला राजस्थान अपनी रजवाडी शान के लिए सदा ही याकर्षन का केंदर रहा है। राजस्थान में आज भी ऐसे कही महल वे पैलेस हैं जो बारत के साथ साथ राजस्थान की समरद संस्कृति और इतियास की अद्बुद कानी बया करते हैं। हर पैलेस और महल का अपना एक अलग ही एतियासिक मैतव है। विशव भर से हर साल इन महलों को देखने लाखों लोग इंडिया आते हैं। तो चलिए आपको राजस्थान के छे सबसे प्रसीद वैखूबसूरत महलों के बारे में बताते हैं। अगर आपने अभी तक देशी लाइस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं। तो ऐसी और राजस्थानी वीडियोज देखने के लिए अभी सबस्क्राइब करें। नमबर छे, सीटी पैलेस जैपूर। दोस्तों, सीटी पैलेस राजस्थान के जैपूर। शेत्र में स्थित है। जो कि इस शहर का एक मेन लैंडमार्क भी है। इस महल का निर्मान महाराजा स्वाई जैसिंग जी ने सन 1729 से 1732 में करवाया था। इस महल में परवेश के लिए साथ द्वार भी बने हुए हैं, जिनमें उद्यपोल द्वार सबसे परमुख द्वार है। यहां स्थित इमार्तों में दिवाने आम, दिवाने खास, वैपोति काना, मुख्य आकर्शन है। नमबर पांच पर है, रामबाग पैलेस जैपुर। रामबाग पैलेस का निर्मान, रानी की पसंदिदा नोकरानी, केसर बदरान के लिए वर्ष 1835 इस्वी में करवाया गया था। हालांकि बाद में इसे एक महल में तबदील कर दिया गया और इसे जैपुर के माराजा के निवासतल के रूप में इस्तमाल किया जाने लगा। बलुआ पत्थर और संग मरमर से तैयार, रामबाग पैलेस उस समय की अद्बूत कला का एक बैतरीन नमुना है। इस महल को बनाने के लिए कई जगे लकडी का इस्तमाल भी किया गया था। इस महल को जैपुर का गहना भी का जाता है। जहां देश से लेकर विदेशी से लानी भी गूमने के लिए आते हैं। नमबर चार लेक पैलेस उद्यपूर। लेक पहले सुद्यपूर राजस्थान की प्रमुको और शांदार इमारतों में से एक है। यह खुबसूरत सरंचना पिछोला जील के बीच जग निवास द्वीपरस्तित है। महराना जगस सिंग जी ने वर्ष 1743 में एक ग्रिशम कालेन निवास के रूप में इस महल का निर्मान करवाया था। वर्तमान समय में यह शांदार महल एक फाइस्टार होटल के रूप में कारेरत है। सुंदर स्तंबित छतें कोलम के साथ आंगन उद्यान और फवारे महल के सुंदरे को बढ़ाते हैं। लेक पैलेस इमारत की शांदर वास्तुकला जटिल शिल्प कोशल एक सुंदर उधारन प्रस्तुत करती है। यह खुबसूरत इमारत दुनिया के सबसे उत्तम महलों में गिनी जाती है। नमबर तीन उद्यविलाज पैलेस उद्यपूर यह पैलेस राजस्थान के उद्यपूर शहर में पिछोला जील के किनारे पर स्तित है। जो कि पचास एकड़ शेत्र में फैला हुआ है। यह पैलेस मेवाड की अतीति देवो बवय परंपरा और राजशाई जीवन शैली की एक मिसाल है। जो कि एक होटल के रूप में कारेरत है। अगर आप भी महल में रहने का आनंद उठाना चाते हैं तो यह पैलेस आपके लिए एक परफेक्ट डेस्टिनेशन है। नमबर दो उमेद बवन जोदपुर उनिस सो तरालिस में निर्मित उमेद बवन पैलेस दुनिया के सबसे बड़े नीजी महलों में से एक है। यह पैलेस अद्बुर डिजाइन और वास्तुकला के लिए लोग दिया है जो कि जोदपुर शहर का मुख्य आकर्शन है। वर्तमान में उमेद बवन पैलेस तीन शेत्रों में विबाजित है। जिन में से एक अभी भी जोदपुर शहर के शाही परिवार के पास है। अन्यए दो में से एक को एक हैरिटेज होटल में प्रिवर्तित किया जाचुका है। वैं दूसरा एक संग्राल्य के रूप में कारे रथ है जो शाही यूप की कला को दर्शाता है। नमबर एक पर है हवा महल जैपुर। हवा महल राजस्थान के जैपुर शहर में स्टित है। 1799 इस्वी में सवाई परताप सिंग जी ने इस पांच मंजिला इमारत का निर्मान करवाया था। इस महल को उस्ताद लालचंद कारिगर ने बगवान श्री किशन के मुपट के अकार में बनाया था। वर्तमान में ये महल एक म्यूजियम के रूप में कारिरत है। इस महल में 953 चोटी 355 बड़ी खिड़किया है। ये एक मतर महल है जो बिना नीव के बनाया गया था। हवा महल की पहली मंजिल शरद मंदिर, दूसरी रतन मंदिर, तीसरी विचितर मंदिर, चोथी प्रकाश मंदिर वे पांचवी मंजिल हवा मंदिर के नाम से जानी जाती है। तो दोस्तों, ये थे राजस्तान के 6 प्रसिद महल। कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताएं कि आपको कौन सा महल सबसे ज़्यादा पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। और चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स पूर वाचिंग।